miui 13 का चाइना वीकली अपडेट आ चुका है फ्राइडे को, जो हमें देखने को मिलता है। उसी का लेटेस्ट eu version मैं अभी फिलहाल यूज कर रहा हूँ अपने mi 11x के अंदर, जो कि आपको देखने को मिलता है 13 का 22.3.3। और इस बार क्या कुछ चेंज देखने को मिलता है वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन इस बार परफॉर्मेंस कितना इंप्रूव हुआ है वो भी आपको पता चल जाएगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करते रहिएगा और आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएगी। और रही बात की है किन किन डिवाइसेज को सपोर्ट करता है, किन के लिए अपडेट आता है, तो आप यहाँ पे एक बार लिस्ट को चेक कर लो, वीडियो को रोक के आपको पता चल जाएगा कि आपका डिवाइस का नेम यहाँ पे अवेलेबल है या नहीं। अगर है तो आपको अपडेट मिलेगा, नहीं है तो भाई नेक्स्ट टाइम वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे दो चार डिवाइसेज को सस्पेंड भी किया गया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहता है, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और भाई शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और मेरा एक और अनदर channel है सिर्फ और सिर्फ Custom ROM Review के लिए, तो इसे भी आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। तो आज का ये जो वीडियो है ना काफ़ी स्मॉल होने वाला है, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग भी होने वाला है, क्योंकि पिछला eu का अपडेट मैंने पोको x2 के ऊपर दिया था, ना कि mi 11x के ऊपर। तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि mi 11x में जो मैं eu का रोम डाल रखा हूँ, यहाँ पे Widgets वगैरह आ चुके हैं जो कि पिछले टाइम ही आ गए थे। तो अब यहाँ पे आप Widgets यूज कर पाओगे, जो कि हमें चाइना रोम में देखने को मिलता था। तो ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। तो अगर आप एक रेगुलर यूजर हो, एवरी फ्राइडे का वेट करते हो, तो मे बी आप ये यूज कर रहे होगे, अदरवाइज मेरे वीडियो की वजह से आप नहीं यूज कर रहे थे तो भाई यहाँ पे आ चुका है, आप फुल बेनिफिट ले सकते हो। यहाँ पे क्या क्या चीज़ आपने कितने देर तक यूज किया है वो भी आपको डिटेल देखने को मिलेगा। ऐप्स विद विजेट सपोर्ट वगैरह कुछ नाम भी यहाँ पे है जो थोड़ा सा रीनेम कर दिए गए हैं, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और जैसे कि हम यहाँ पे क्लॉक को अगर ऐड करते हैं तो यहाँ पे आपको क्लॉक के नीचे है जो एडिट का आइकन भी देखने को मिलता है, जो कि कुछ देर बाद हट जाता है। और कुछ नए नए क्लॉक फॉर्मेट भी यहाँ पे आ चुके हैं, जो कि भाई देखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है, जो कि पहले हमें देखने को नहीं मिलता था, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो कुछ नए क्लॉक्स भी आपको Widgets में देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी हेल्पफुल बनाता है और काफ़ी यूनिक सा लुक भी देता है। और सेम चीज़ें मैं यहाँ पे होम स्क्रीन पे एक्टिवेट कर रखा हूँ, लेकिन आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से पिन करोगे और Widgets पे आओगे तो ओल्ड लुक देखने को मिलता है, नया लुक दिखाई नहीं देता। लेकिन नया लुक अगर आप यूज करना चाहते हो तो मैंने एक वीडियो दिया था कि कैसे आप है जो Widgets को अपने 12.5 के ऊपर एक्टिवेट कर सकते हो, जो कि ऐप्स अपडेट वाला वीडियो था, तो उसे आप चेक कर लेना। वहाँ पे मैंने सारा इन्फॉर्मेशन दे दिया है, सेम मेथड मैंने यहाँ पे भी फॉलो कर रखा है। तो फॉलो करने के बाद आप Widgets को अपने होम स्क्रीन पे भी जो डाल पाओगे। इसके अलावा आप स्पेशली mi 11x के इंडियन डिवाइस के यूजर्स हो तो आपको हर बार की तरह यहाँ पे आपका है जो बाकी चीज़ें फिक्स करना पड़ेगा, जैसे कि A I engine, refresh rate, colour, reading mode और ऑलवेज ऑन और साथ ही साथ कैमरा वगैरह, क्योंकि यहाँ पे स्टिल बग आपको देखने को मिलता है, जिसकी वजह से रूट करना पड़ेगा और फिक्स करना पड़ेगा, जो कि फिक्स का वीडियो आपको आई बटन पे मिल जाएगा। चेंज लॉग की बात करें तो चेंज लॉग में कुछ भी नया देखने को नहीं मिला है, छोटे मोटे इशूज को फिक्स किए गए हैं और 12X जो डिवाइस आने वाला है इंडिया में उसका भी सपोर्ट आ चुका है eu की तरफ से। इसके अलावा कुछ भी नया स्पेशल देखने को नहीं मिलता।
लेकिन मैंने कुछ चीज़ें फाइंड आउट की है, जैसे कि आपको देखने को मिलता है यहाँ पे गैलरी के अंदर ये जो लेआउट है ना, पहले हमें नीचे की ओर देखने को मिलते थे और इसके आइकन थोड़े बड़े थे, अब इसको थोड़ा अप कर दिया गया है, इसका जो लेआउट को चेंज कर दिया गया है और आइकन भी स्मॉल कर दिया गया है। तो इसमें थोड़ा सा आपको चेंज देखने को मिल जाता है। अनदर हम फोल्डर के अंदर आते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई देता है जो कि हमारा मेल का ऑप्शन है। इसके आइकन पहले काफ़ी स्मॉल थे, ये थोड़े से लार्ज कर दिए गए हैं जो कि आपको नया लुक में दिखाई देता है। इसके अलावा अगर हम क्लॉक के अंदर इन करते हैं, जैसे कि ये रहा हमारा क्लॉक, तो ऊपर के जो आइकन है ना ये थोड़े दूर दूर पर थे, इनके आइकन को थोड़ा सा पास कर दिया गया है, तो हल्का सा इसमें भी आपको चेंज देखने को मिलता है। और एक छोटा सा बग भी है, जैसे कि आप देखोगे प्ले स्टोर और थीम का जो नेम है ना, ये आपको एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे दो एप्लीकेशन एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर रहे हैं। जैसे कि हम किसी एप्लीकेशन को मूव करते हैं तो वो फोल्डर क्रिएट करता है, राइट, बट यहाँ पे फोल्डर क्रिएट नहीं कर रखा है। आप देख सकते हो यूट्यूब के ऊपर ये ओवरलैप था, तो ये छोटा सा बग मुझे देखने को मिल रहा है जो कि यहाँ पे गीक बेंच यूट्यूब के ऊपर है जो ओवरलैप हो रहा है। बाकी यहाँ पे हम आते हैं डी आर एम इन्फो के ऊपर, तो इस पर भी ओवरलैप हो गया। अगर हम आते हैं बी जी एम आई के ऊपर, इस पर भी ओवरलैप हो रहा है, यहाँ पे ओवरलैप हो रहा है। तो यहाँ से जो नीचे का पूरा का पूरा एरिया है ना, ये थोड़ा सा बिगड़ा पड़ा है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे कोई Widgets वगैरह अप्लाई करूँ ना, तो वो भी यहाँ पे आसानी से अप्लाई हो जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि भाई अलग जगह अप्लाई हो रहा है। तो जो ब्लैंक एरिया है उसे इसको पता नहीं चल पा रहा है कि भाई कहाँ पे ब्लैंक है और कहाँ पे एप्लीकेशन वगैरह है। तो ये ओवरलैप मुझे देखने को मिला है बग, जो कि इस बार का है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और यहाँ पे मैं कैमरे वगैरह को, यूट्यूब वगैरह को आसानी से यूज कर पा रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि भाई मैं स्क्रीनशॉट लगा के आपको बेवकूफ़ बना रहा हूँ। तो ये स्टिल एक बग देखने को मिल गया है। लेकिन इस बग को अगर इग्नोर करें तो आपको पता होगा कि जितने भी अपडेट आ रहे हैं ना, उनके अंदर सी पी यू टोटल बिल्कुल ही बेकार रह रहा था, लेकिन इस बार काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। जैसे कि आप देखोगे ये फर्स्ट टाइम का टेस्टिंग जो कि नॉर्मल सा है, उतना कोई खास अच्छा नहीं है, लेकिन जैसे मैं इसे गेम टर्बो के अंदर ऐड करता हूँ ना, तो डायरेक्ट हमें देखने को मिलता है no C P U throttle.
Oh my God! Wow!
और ये भाई काफ़ी दिनों से हमें दिखाई नहीं दे रहा था, बट फाइनली यहाँ पे देखने को मिला। तो ये चीज़ें देख के मुझे काफ़ी अच्छा फील हुआ कि भाई चलो परफॉर्मेंस वापस आ गया, गेम टर्बो काम करने लग गया, क्योंकि बीच में बिगड़ गया था। गेम टर्बो का होना और ना होना बिल्कुल ही एक जैसा था, बट यहाँ पे इंप्रूवमेंट दिखाई देता है। इसके अलावा ये है हमारा अन टू टू, जो कि ओवरऑल नॉर्मल सा स्कोर है, कोई खास एडवांस देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पे एल वन का सपोर्ट मिलता है, अगर आप यू डालते हो तो चाइना में तो आपको मिलेगा ही नहीं। और साथ ही साथ यहाँ पे जो हमारा सिंगल और मल्टी कोर है ये भी काफ़ी अच्छा निकल के आता है। तो इस बार का जो ये eu का अपडेट है ना, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इंटरेस्टिंग लगा है और काफ़ी अच्छे तरीके से काम भी कर रहा है। कोई दिक्कत मुझे नहीं आया सिवाय एक का, जो कि हमारे होम स्क्रीन पे जो ओवरलैप हो जा रहा है, तो यहाँ पे लॉन्चर का थोड़ा बहुत इशू है, तो ये चीज़ें आपको फेस करनी पड़ेगी। लेकिन आपका क्या है ओपिनियन इस अपडेट के बारे में, आप कमेंट करके ज़रूर बताना, क्या आप इसे ट्राई करोगे या ऑलरेडी यूज कर रहे हो, या फिर नेक्स्ट अपडेट का अभी और आप वेट करने वाले हो। क्योंकि भाई यहाँ पे Widgets वगैरह आ गए हैं जो कि चाइना में देखने को मिल जाता था, और बाकी अदर चीज़ें भी यहाँ पे काम कर रही है अच्छे तरीके से, और रियल में हमारा परफॉर्मेंस भी बूस्टअप होने लग गया है गेम टर्बो के वजह से। तो मुझे तो लगता है भाई अगर आप MIUI पसंद करते हो तो इस पर स्विच करना चाहिए, लेकिन फिर से वही क्वेश्चन आता है कि आप एक रूट यूजर्स हो या नॉन रूट यूजर्स हो, क्योंकि अगर आप रूट यूजर्स हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप फिक्स कर लोगे, लेकिन आप एक नॉर्मल यूजर्स हो ना तो यहाँ पे रूट करके आपको रिफ्रेश रेट और बाकी अदर ऑप्शन भी फिक्स करना पड़ेगा। तो बस ये एक छोटा सा फाइनल सा क्विक सा रिव्यू था। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो पसंद आ गया होगा। आया तो लाइक करिए और नहीं तो भाई दो बार डिसलाइक मारिएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.